जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे, अपने घर में होंगे। दोस्तों मैं आपका दोस्त Suraj Pandey एक बार फिर हाजिर हूं आप लोगों के सामने एक नया लेटेस्ट अपडेट और एक नए Technical वीडियो के साथ। तो चलिए विदाउट एनी टाइम वेस्टेज आप लोगों के ही सामने इस वीडियो को आज स्टार्ट करते हैं। गैस, Flipkart हो या Amazon, शॉपिंग करने के मामले में अगर बात करें तो ये दोनों ही इंडिया ही सिर्फ नहीं बल्कि अदर देशों में भी तहलका मचाए हुए हैं। अगर हम इंडिया की ही बात करें तो अगर ये बात पड़े कि इंडिया में नंबर वन या नंबर टू पे कौन सी कौन कंपनी ऑनलाइन शॉपिंग की है तो लोगों की ज़ुबान पर सिर्फ Amazon और Flipkart का नाम आएगा। लेकिन दोस्तों जहां पर ये लोग पूरी इंडिया में अपनी मार्केट बनाए हुए हैं, वहीं पर इन लोगों के कुछ ऐसे नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं जिनको लेकर के हमें जब ये एक्शन लेते हैं तो बड़ी तकलीफ़ होती है। जिनका एक पॉइंट ये भी है अकाउंट ब्लॉकिंग। दोस्तों Flipkart हो या Amazon, जब भी वो दोनों हमारा अकाउंट ब्लॉक करते हैं तो हमें बड़ा ही लॉस होता है, तकलीफ़ भी होती है कि ऐसी क्या वजह थी। कोई ऐसे मान के चलो अगर आप किसी कस्ट किसी मतलब शॉपकीपर या किसी भी डी मार्ट या किसी भी दुकान में जाते हैं, अगर कस्टमर आपके लिए दरवाज़ा बंद कर देगा तो कितना बुरा लगता है। सेम टू सेम फीलिंग यहाँ भी ऐसे ही आती है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारा टॉपिक ये है कि जब भी Flipkart या Amazon हमारा अकाउंट ब्लॉक करता है तो हम लोगों को उसके अकाउंट के ब्लॉक करने से क्या-क्या परेशानी होती है और हम लोगों को क्या-क्या लॉस होता है, फ्यूचर को लेकर के प्रेजेंट को लेकर के, दोनों को बारे में मैं बात करने वाला हूं कि आप लोगों को अकाउंट ब्लॉक होने पे क्या-क्या नुकसान झेलने पड़ते हैं। और दोस्तों अगर आपका अकाउंट ब्लॉक हो भी गया है तो आज एक बार फिर मैं आप लोगों को इन दोनों प्लेटफॉर्म्स पर अपने ब्लॉक हुए अकाउंट को दोबारा से अनब्लॉक करने की पूरी ट्रिक बताने वाला हूँ। बट बट दोस्तों ये ट्रिक को बताने से पहले मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो के लिए आगे बढ़ना पड़ेगा और आगे बढ़ने के लिए वीडियो को लाइक तो करना ही पड़ता है। तो लाइक करने के लिए बस जल्दी से अपने फिंगरप्रिंट का इस्तेमाल करते हुए नीचे बने हुए लाइक बटन को पूरी ताकत के साथ दबा दीजिए। साथ ही साथ चैनल पर अगर first time आपने आए हैं तो आपको तो Subscribe बटन दबाना ही पड़ेगा। Subscribe बटन दबाइए, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह के Technical और यूज़फुल वीडियोस आपसे कभी भी मिस नहीं होने पाए। सो लेट्स स्टार्ट. गाइस बात करें Amazon की या Flipkart की, जब भी हमारा अकाउंट इन दोनों प्लेटफॉर्म पर ब्लॉक होता है तो हमको सबसे पहले क्या-क्या परेशानियां होती हैं उसके बारे में हम जान लेते हैं। नंबर एक दोस्तों, जब Flipkart पर आपका कभी अकाउंट ब्लॉक होता है, अगर मान लीजिए आपने उसमें वॉलेट, Flipkart का जो वॉलेट रहता है, अगर आपने उसमें किसी टाइप का गिफ्ट कार्ड या किसी टाइप का पैसा आपने सेव करके रखा है तो अकाउंट ब्लॉक होने के बाद आप उसे भूल जाइए, क्योंकि वो पैसा सीधा वहीं पर वेस्ट होकर के Flipkart के पास चला जाता है, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो लोग नहीं लेते हैं, क्योंकि अकाउंट ब्लॉक हुआ तो समझ लीजिए आपको बाहर कर दिया गया है। अब आपके जो गिफ्ट कार्ड या पैसे वगैरह उनके रिफंड या रिटर्न का कोई चांसेस नहीं रहता। इस चीज़ को आप बारीकी से जानना चाहें तो आप इनकी रिफंड पॉलिसी जाकर के ध्यान से पढ़ सकते हैं। दूसरा दोस्तों, जब आपका अकाउंट ब्लॉक होता है एक बार Flipkart पर, तो अगर आप तीसरी बार जब आप Flipkart पर के क्या नाम है, अगर मान लो एक बार आपका ब्लॉक हो गया, दूसरी बार आप फिर गए Flipkart पर अकाउंट बनाएंगे तो अकाउंट तो बन जाएगा, लेकिन जब आप अपना फिर से सेम एड्रेस डालकर कोई पार्सल मंगाएंगे तो ऐसे में चांसेस बनते हैं 99% कि Flipkart आपको एक बार फिर से ब्लॉक कर देगा उस भी अकाउंट पर, क्योंकि उसका जो ट्रैकिंग सिस्टम है ना वो कुछ इस तरह से बनाया गया है कि मान लो कोई इनवैलिड यूज़र को अगर Flipkart से ब्लॉक किया जाता तो वो दोबारा फिर किसी तरह से सिस्टम को धोखा देकर वापस नहीं आने पाए। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके Flipkart में आपका कोई कार्ड वैलेट या कोई पार्सल है जिसको आपको जो आपने ऑर्डर किया था और वो अभी तक आपके पास पहुंचा नहीं है और उसी के बीच अगर आपका अकाउंट ब्लॉक हो गया तो ये आपकी किस्मत है कि आप तक वो पार्सल पहुंच जाए। अगर नहीं पहुंचता है तो आप कहीं भी जाकर कोई एप्लीकेशन नहीं दे सकते, क्योंकि अगर आप कस्टमर केयर को भी कॉल करेंगे तो यही बोलेंगे sir I don't have any data available, अब आपका कोई भी डेटा हमारे पास अवेलेबल नहीं है। चौथा पॉइंट दोस्तों, जब Flipkart आपका कोई अकाउंट ब्लॉक करता है और मान लीजिए ब्लॉक होने से पहले आपने उस अकाउंट में कोई प्रोडक्ट को ऑर्डर किया था, वो आपको मिला भी, लेकिन आपने रिटर्न रिफंड की रिक्वेस्ट डाली है, पार्सल रिटर्न हो गया है या नहीं हुआ है, पैसा रिटर्न आना बाकी है या मान लो अभी होना ही बाकी है, तो ऐसे में सिचुएशन में दोस्तों ये चांसेस बनते हैं कि अगर आपका रिटर्न रिफंड जो है वो सक्सेस नहीं होगा, वो कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि इसके रिगार्डिंग भी कोई सपोर्ट आपको नहीं मिलता। हाँ, ये सिचुएशन बनता है कि अगर आपका अकाउंट मान लीजिए ब्लॉक हुआ है और अगर आपका रिटर्न रिफंड के लिए रिक्वेस्ट ऑलरेडी ब्लॉक होने से पहले इशू कर दिया गया था तो हो सकता है डिलीवरी बॉय आपके घर पे आके आपका पार्सल पिकअप कर ले और आपको रिफंड भी आ जाए। लेकिन ऐसे बहुत ही कम केसेस में बनते हैं, क्योंकि आजकल ऐसी 99% प्रॉब्लम देखने को मिलती है। लोग कहते हैं जैसे हमने रिक्वेस्ट डाला हमारा तो अकाउंट ही ब्लॉक हो गया। तो दोस्तों ये सारी मेन इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स हैं जो हमको फेस करनी पड़ती हैं अकाउंट ब्लॉक होने के बाद, और उसमें बहुत ही ज़्यादा तगड़ा हमें लॉस भी झेलने को मिलता है। पांचवा पॉइंट ये है दोस्तों, अगर आपने आपके Flipkart वैलेट में आपने किसी तरह का सुपर कॉइन्स वगैरह जमा करके रखा है, अकाउंट ब्लॉक होने के बाद वो 100% वेस्ट हो जाएगा, किसी काम करें। अगर आप किसी तरह का वाउचर जीते हुए हैं या आप गेम वगैरह खेल करके कोई पैसा जीते हैं या कोई वाउचर जीते हैं या आपने कोई सामान जीता है, वो सब अकाउंट ब्लॉक होने के बाद आप उसको भूल जाइए, क्योंकि वो किसी तरह का प्रॉफिट आपको नहीं मिलने वाला है उसमें। सो दोस्तों, ब्लॉक होने से अकाउंट को बचाइए और अगर वॉलेट वगैरह में कोई पैसा आपने सेव करके रखा है तो उसे फ़ौरन मंगा लीजिए। दूसरी और एक लास्ट बात दोस्तों, Flipkart पे लेटर। लेकिन कुछ लोग इसको खुशी भी मनाएंगे। दोस्तों, Flipkart पे लेटर सर्विस अगर आपके Flipkart account में एक्टिवेटेड है, आपने उसको लिमिट को यूज़ भी कर लिया है और लेकिन आप उसे भर नहीं पाए, तभी आपका अकाउंट ब्लॉक हो गया, तो कुछ लोग तो खुश हो जाते हैं, चलो हमको वापस से उसको भरना नहीं पड़ेगा। लेकिन दोस्तों इसका नेगेटिव रिजल्ट पड़ता है। नेगेटिव रिजल्ट कैसे पड़ेगा? देखो, Flipkart पे लेटर सर्विस जो है वो एक टाइप का लोन है, ठीक है, जो कि जैसे चार हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पचास हज़ार जो Flipkart ने आपको दिया है, तो वो एक टाइप का लोन दिया है उसने आपको।
जब आप उस लिमिट को एक इमरजेंसी सिचुएशन में यूज़ कर लेते हैं लेकिन आपको बाद में उसे लौटाना पड़ता है, तो वो जो लिमिट आपको दी जाती है वो आपको Flipkart नहीं बल्कि उनके जो मतलब उनका पार्टनर बैंक रहता है वो आपको देता है। तो अगर मान लीजिए Flipkart का अकाउंट ब्लॉक हो गया और आप उसे लौटा नहीं पाए, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि आपका जो सिबिल स्कोर है वो डाउन होना शुरू हो जाता है और वो Flipkart पे लेटर का जितना भी अमाउंट आपने यूज़ किया था वो हमेशा के लिए आपके सिबिल में शो होता रहता है। जब भी भविष्य में आप बैंक में किसी टाइप का लोन लेने जाएंगे, किसी टाइप का क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने जाएंगे, तो ये अमाउंट वहाँ पर शो करता रहेगा और उस टाइम के अकॉर्डिंग उसका इंटरेस्ट भी बढ़ता रहेगा। ठीक है, अब सवाल ये खड़ा होता है कि Flipkart account पे तो ब्लॉक हो गया तो आखिर उसका भुगतान करे कैसे। तो दोस्तों इसके लिए भी आरबीआई ने कुछ रूल्स बनाए हैं। जो आप जो Flipkart का पार्टनर बैंक था, यानी जिसने भी आपको Flipkart का पे लेटर सर्विस एक्टिवेट करके दिया था, उस बैंक के वो बैंक, जैसे मान लीजिए अगर आपको आईसीआईसीआई ने पे लेटर एक्टिवेट करके दिया तो उस बैंक आपके नज़दीकी उस बैंक के ब्रांच में विजिट करना है, अपनी सिचुएशन बतानी है। वो लोग आपका पूरा मतलब जो है बायोडेटा जो लोन का रहेगा वो निकाल के देंगे और आपको बताएंगे कि आपको इस तरह से पे करना है, ताकि आप उस लोन के अमाउंट को वहाँ पर कर मतलब जमा कर सकें। क्योंकि इसमें लॉस जो है, पे लेटर अगर आपका ब्लॉक हो भी जाता है तो इसमें लॉस सिर्फ कस्टमर का ही होता है, Flipkart को किसी भी तरह का लॉस नहीं होता, क्योंकि Flipkart एक बीच का मतलब पॉइंट है। ठीक है, लेन देन एक्चुअल में तो बैंक और कस्टमर के बीच होता है, Flipkart तो उसमें से एक दो परसेंट अपना कमीशन लेता है। जब आप उस इंटरेस्ट को चुकाते हैं तो उसी इंटरेस्ट में से कुछ परसेंट उठा करके Flipkart को जो है बैंक शेयर भी देता है। तो ऐसे में Flipkart को किसी टाइप का लॉस नहीं है, लॉस आपको है और बैंक को है। बैंक तो मान लीजिए अपना लॉस जो रहेगा वो तो प्रॉफिट निकाल देगी, लेकिन अगर आपके सिविल में उसकी एंट्री हो गई तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। अब चलिए बात करते हैं हम दोस्तों amazon के बारे में। Amazon के बारे में दोस्तों मैं बता दूं आपको कि उसमें तो किसी तरह का कोई खास प्रॉफिट नहीं होता, लॉस नहीं होता, लेकिन दोस्तों लॉस उसमें भी होता है। नंबर वन, अगर कभी आपका Amazon का अकाउंट ब्लॉक होता है और आपके Amazon पे ले, पे लेटर हो, उसमें भी कोई अमाउंट अगर आपने खर्च किया है, ठीक है, और आप उसका चुका नहीं पाए, तो उसमें क्या होता है दोस्तों, उसमें आपका नुकसान नहीं होता, क्योंकि Amazon पे लेटर सर्विस में ऐसा होता है कि उसमें आपको क्रेडिट सर्विस यूज़ करने से पहले ही ऐसे बैंक अकाउंट को लिंक करवा लिया जाता है जिससे कि वो उस अमाउंट को ऑटो डेबिट कर सकें। यानी कि अगर आपका अकाउंट ब्लॉक हो भी गया तब भी वो जो आपने क्रेडिट यूज़ किया है उसके बचे हुए अमाउंट को वो लोग आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट के माध्यम से उसकी भरपाई कर लेंगे। यानी कि आपके अकाउंट से बिना बताए आपको हर महीने जिस डेट को उसको ईएमआई को कटना रहेगा उस डेट को कट जाएगा। अब दूसरा पॉइंट ये आता है दोस्तों, अगर आपने Amazon में Flipkart की तरह कोई ऑर्डर प्लेस किया है या कोई ऑर्डर आपको मिल चुका है, आप उसे रिटर्न करना चाहते हैं या कोई रिटर्न कर चुके हैं उसका रिफंड आपको मिलना है, तो ऐसे सिचुएशन में अगर अकाउंट ब्लॉक हुआ तो आप अपना सिस्टम ये सब भूल जाइए कि आपको पार्सल मिलेगा या पैसा मिलेगा या सब, क्योंकि दोस्तों जब आपका कोई Flipkart पर डेटा ही नहीं रहेगा, आपका अकाउंट ही लॉक कर दिया जाएगा, तो आप ऐसी सिचुएशन में कुछ कर नहीं सकते। अब दोस्तों फोर्थ नंबर की बात करते हैं, Amazon पे।
ठीक है, अगर आपके amazon पे वॉलेट में कोई पैसा वगैरह है और अकाउंट ब्लॉक होता है तो समझ लीजिए वो वहीं पे डैमेज हो गया। वो आपको तभी मिलेगा जब आप अपना अकाउंट अनब्लॉक करवाएंगे। दोस्तों Flipkart account और Amazon account को कैसे अनब्लॉक करना है, इसके लिए मैंने प्रॉपरली पर्टिकुलर वीडियो भी बना रखा है। आप लोग चाहें तो आई बटन में वीडियो आपको मिल जाएगा, आप प्लीज़ उसे वॉच कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको चलते चलते छोटा सा टिप्स देना चाहूँगा। अगर आपका Flipkart account blocked होता है तो आपको दो तरह से उनको कॉन्टैक्ट करना है। नंबर वन, कस्टमर केयर को टोल फ्री नंबर के जरिए कॉल करना है। इनका ईमेल अकाउंट बंद हो चुका है, ठीक है, इसलिए आपको पहले कॉल करके कंप्लेन रजिस्टर करानी है। वो आपसे वन वीक टू वीक का टाइम मांगेंगे, जो जो इंस्ट्रक्शन बोलेंगे उसे फॉलो करना है। और आपको वहाँ तक ही नहीं करना, कंप्लेन रजिस्टर होने के बाद भी आपको Twitter पर, Facebook पर एंड Instagram पर, आप इन Facebook Instagram तो छोड़ दीजिए, मान लीजिए Twitter पर मोस्टली Flipkart सपोर्ट नीचे लिंक दिया गया है, उनको टैग करके एक ट्वीट ज़रूर करना है जिसमें आपको अपनी प्रॉब्लम्स लिखनी है, आपको अपना स्क्रीनशॉट कुछ और कोई प्राइवेट चीज़ें नहीं उसमें लिखनी है, बस आपको अपना प्रॉब्लम लिख के उनको मेंशन करना है। उनका सपोर्ट टीम जो है आपको खुद ही Twitter पर मैसेज कर लेगी। उसके बाद प्राइवेट में जा कर के आप उनसे बेहतर से चैट कीजिए, उनको अपना डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेजिए, प्रूफ कीजिए, आपका अकाउंट अनब्लॉक होने के 99% चांसेस ऐसे सिचुएशन में बन जाते हैं। अब आइए amazon की बात करते हैं। amazon में दोस्तों थोड़ा सा उल्टा है। amazon में पहले ही आपको Flipkart सॉरी Twitter पर जा कर के amazon सपोर्ट की टीम को एक ट्वीट कर देना है कि आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम हो चुका है। वो लोग अपना काम करने लग जाएंगे, मैसेज करेंगे, आप उनको प्राइवेट में जो चाहें बता सकते हैं अपने इशूज़ और डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेज के वेरिफिकेशन के लिए आगे की कार्रवाई को प्रोसेस कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये रहेगा दोस्तों Flipkart में, सॉरी amazon में, कि अगर आपके पास कोई पहले से दूसरा भी Amazon account है तो आपको उस Amazon account से उसमें लॉगिन करना है और कॉल बैक की रिक्वेस्ट डालनी है। जैसा कि आप सब जानते हैं दोस्तों कि amazon का सिस्टम थोड़ा सा अलग है, उसमें आप उनके कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव को डायरेक्ट कॉल नहीं कर सकते हैं, आपको वहाँ पे कॉल लॉन्च करनी पड़ती है। हालांकि उनका फैसिलिटी सबसे ज़्यादा अच्छा ये है कि वो उनके एग्जीक्यूटिव को कॉल लॉन्च करने के जस्ट 10 से 12 सेकंड के अंदर ही उनका कॉल आ जाता है। तो आप जब वो आपको उस वो एग्जीक्यूटिव उनका कॉल लॉन्च करने के बाद कॉल करेगा तो आप उन्हें अपने दूसरे अकाउंट के बारे में प्रॉब्लम बताइए और वो उस अकाउंट को लॉगिन करेगा। और अगर मान के चलिए टेम्परेरीली किसी इन्फॉर्मेशन के लिए ब्लॉक हुआ, अनब्लॉक सॉरी ब्लॉक हुआ है, तो वो तुरंत आपसे कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ लेकर के ट्वेंटी फोर या एटलीस्ट फोर्टी टू our में उसे अनब्लॉक कर देंगे। लेकिन अगर कोई मेजर रीज़न की वजह से अनब्लॉक हुआ है तो वो आपको स्टेप भी बताएंगे, उसको फॉलो करने के बाद आपका अकाउंट हंड्रेड परसेंट अनब्लॉक हो जाएगा। और मैं कुछ लोगों को बताना चाहूँगा दोस्तों कि कुछ लोग कंप्लेन करते हैं कि आपकी ट्रिक काम नहीं कर रही। दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपका अकाउंट टेम्परेरीली अनब्लॉक हुआ है तो मेरी ट्रिक सॉरी टेम्परेरीली ब्लॉक हुआ है तो मेरी ट्रिक यूज़ करने के बाद वो अकाउंट हंड्रेड परसेंट ब्लॉक अनब्लॉक हो ही जाएगा। लेकिन अगर परमानेंट ब्लॉक हुआ है तो फिर समझ लीजिए कि वो अनब्लॉक नहीं होगा। अब परमानेंट कैसे ब्लॉक होता है, अनब्लॉक कैसे पता लगाएं, इसके बारे में बाद में वीडियो बनाऊंगा, नहीं तो यही बहुत लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों चलिए इसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो आप लोगों को कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव को कांटेक्ट करके उनसे प्रयास जरूर करके देखना है, और अगर वो नहीं भी होता तो भी वो बता देंगे कि आपका अकाउंट परमानेंट के लिए होल्ड हो गया है, अब ये कभी अनब्लॉक नहीं होगा। सो आप नए से स्टार्ट कीजिए। सो फ्रेंड्स आई होप ये सारी वीडियोज़ और इन्फॉर्मेशन आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर इनकेस वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर की बाहर लगा दीजिए। इनकेस अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन रह गया हो या मेरे वीडियोज़ में कोई सवाल छूट गया हो तो आप उसे कमेंट्स में पूछिए, मैं उसकी रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। सो फ्रेंड्स चलिए मिलूंगा फिर किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।